दोस्तों, अगर आपको WhatsApp पे इस टाइप का एरर दिखाई देता है you need official WhatsApp to use this account, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस प्रॉब्लम का solution बताने वाला हूं और ये बताने वाला हूं कि कैसे आप इसको ठीक कर सकते हो और दोबारा से अपने WhatsApp account को चालू कर सकते हो। तो दोस्तों, इस टाइप का एरर आपको तभी दिखाई देता है जबकि आप Official WhatsApp प्ले स्टोर से डाउनलोड ना करके, इंस्टॉल ना करके किसी भी रैंडम साइट से WhatsApp का एपीके इंस्टॉल करके उसमें WhatsApp account बना के यूज़ करते हो। कई लोग क्या करते हैं, गूगल पर जाके सर्च करते हैं WhatsApp APK डाउनलोड और WhatsApp के Official साइट से ना डाउनलोड करके अलग-अलग साइट से WhatsApp ऐप को इंस्टॉल करके यूज़ करते हैं। उसका APK WhatsApp GB या फिर WhatsApp गोल्ड, WhatsApp पिंक, अलग-अलग टाइप के WhatsApp अलग-अलग वेबसाइट पे उसका APK मिल जाता है। उन ऐप्स में आपको प्राइवेसी और सिक्योरिटी का रिस्क रहता है, आपका डेटा चैट लीक हो सकता है वहाँ से, आपका WhatsApp हैक हो सकता है वहाँ से। ऐसा लोग इसलिए करते हैं क्योंकि उनको एक से ज़्यादा WhatsApp account अपने मोबाइल में यूज़ करना होता है। तो अगर आपको एक से ज़्यादा WhatsApp account use करना ही है, एक तो आपको प्ले स्टोर पर Official WhatsApp ऐप मिल ही जाता है। अगर आप प्ले स्टोर ओपन करते हो और WhatsApp सर्च करते हो तो ये WhatsApp मैसेंजर, ये Official WhatsApp आपको मिल जाता है। दूसरा आपको WhatsApp बिजनेस भी मिल जाता है। अगर आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो कहीं पे आपको WhatsApp बिजनेस ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। इसमें भी आप दूसरे नंबर से WhatsApp account बना करके चला सकते हो, यूज कर सकते हो। तो इस तरीके से आपके पास दो WhatsApp हो जाएगा, एक WhatsApp मैसेंजर यूज कर लोगे और दूसरा WhatsApp बिजनेस। और बाकी आजकल WhatsApp मैसेंजर ऐप में भी, यानी कि एक WhatsApp मैसेंजर ऐप में आप दो अकाउंट ऐड करके यूज कर सकते हो, चला सकते हो। इसके लिए क्या करोगे, WhatsApp ऐप ओपन करोगे, इस थ्री डॉट पे टैप करके सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको प्लस का आइकन दिखाई देगा, या फिर आप अकाउंट में जाओगे तो यहाँ पे आपको ऐड अकाउंट दिखाई देगा, इस पे टैप करना है और यहाँ से आप दूसरा WhatsApp account ऐड कर सकते हो, बना सकते हो। एग्री एंड कंटिन्यू पे टैप करना है और यहाँ से मोबाइल नंबर इंटर करके अकाउंट बना सकते हो। बाकी कई मोबाइल्स में डुअल ऐप का सेटिंग मिलता है और डुअल ऐप सेटिंग के माध्यम से आप किसी भी ऐप का क्लोन बना सकते हो, यानी कि दो WhatsApp ऐप बना सकते हो। अगर आप सेटिंग ऐप ओपन करते हो और डुअल सर्च करते हो या फिर क्लोन सर्च करते हो तो डुअल ऐप का ये सेटिंग दिखाई देगा। बस WhatsApp के लिए इसको ऑन कर लेना है, डुअल ऐप वाला सेटिंग। जैसे ही आप टर्न ऑन करते हो आपको WhatsApp का दूसरा क्लोन यहाँ पे मिल जाएगा। एक ये WhatsApp हो गया और ये दूसरा WhatsApp हो गया। इसमें भी आप WhatsApp account चला सकते हो। जैसा कि आप नॉर्मल WhatsApp account बनाते हो, इसमें भी दूसरे नंबर से WhatsApp account बना सकते हो। तो ओवरऑल कंक्लूजन यही है कि आपको किसी भी थर्ड पार्टी वेबसाइट से WhatsApp को डाउनलोड करके, WhatsApp APK डाउनलोड करके इंस्टॉल करके यूज़ नहीं करना है। प्ले स्टोर से यूज़ करना है डाउनलोड करके, या फिर इसका क्लोन बना लेना है, या फिर WhatsApp बिजनेस यूज़ कर सकते हो, या फिर आप एक ही WhatsApp के अंदर आप दो अकाउंट को ऐड करके यूज़ कर सकते हो।